तो आज का आपका टॉपिक है DNA वसेस RNA आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं DNA के पॉइंट्स और कुछ RNA के पॉइंट्स यह टॉपिक काफी जदा इंपोर्टेंट है क्योंकि यह टॉपिक आपको भी पार्मेसी में, बायो केमिस्ट्री में, BSC नर्सिंग और BSC और सा भी में यह जो टॉपिक है काफी जदा इंपोर्टेंट है, तो आज इस टॉपिक से इलेक्टेड में आपको 17 पॉइंट्स बताने वाला हूँ, 17 पॉइंट्स और वो काफी जदा होते हैं, क्योंकि जनरली हमें थोड़े वो डिफरेंस पता होते हैं, कि DNA की पलपम होती है, तो आज के इस लेक्चर में आपके लिए लेकर आया हूँ, बहुत सारे डिफरेंस विद डाइग्राम, तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, काफी मज़ा आने वाला है, DNA वसेस आरेने, अगर आपको और लेक्चर देखने हैं, तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखिए, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं, PDF पॉर्मेट में, तो आप टेलिग्राम से जुडिए, वहाँ पर मैंने आपको वाट्सअप के बारे में बता रखा है, वाट्सअप ग्रुप के बारे में, आप वाट्सअप ग्रुप फ न, A, इसका मतलब होता है, नूकलिक असट, अब DNA में जो D है, इसका मतलब है, Dioxy, Ok, Dioxy, Ribose, Ribose शुगर है, पर वो केसी है, Dioxy वाली है, और यहाँ पर R का मतलब है, राइबोस, Simple Ribose, तो DNA में, जो D है, इसका मतलब है, दी ओक्सिर राइबोस, और RNA में जो R है, इसका तब है simple ribose यह आपने पढ़ा होगा deoxyribose nucleic acid ribose nucleic acid ओके चलिए मैं कुछ basic बाते बताता हूं आपको DNA RNA से related उसके लिए मैंने आपको एक page यहाँ पर blank छोड़ा हुआ है तो आप भी इस पर लिख लिजेगा मैं आपको बताता हूं तो हमें difference देखना है DNA और RNA की बीच में जो DNA होता है जिसा कि हम जानते हैं deoxyribose nucleic acid RNA जो होता है वो होता है ribose nucleic acid अब DNA में जो base pair होते हैं वो होते हैं A T G C यह सब base pair है जो कि DNA में देखने को मिलते हैं DNA की structure कुछ इस तरह से है ठीक है double है double strand होता है DNA और यहां पर bonds होते हैं इस तरह से यह bonds किसके बीच में होता है इन चार base pair के बीच में clear है तो जो DNA होता है DNA इस तरह से double standard होता है और DNA में जो base pair होते हैं वो होते हैं A T G C वहीं अगर मैं RNA की बात करूं RNA जिसका मतलब होता है ribose nucleic acid तो यहां पर जो base pair होते हैं वो होते हैं A U G C क्या फर्रक आया देखो द्यान से सुनना मैं आपको बताता हूं जो DNA था उस DNA में base pair थे A T G C अब यहां पर आपको क्या difference दिख रहा है यहां पर आपको difference दिख रहा है कि RNA में यह जो RNA है इसमें यू आ रहा है और DNA में T आ रहा है तो RNA में क्या आता है यू रैसिल आता है और DNA में थाइमीन आता है ठीक है यह सब base pair है DNA और RNA के मैं आपको एक बारोर समझा देता हूं जो DNA होता है उसमें base pair होते हैं A T G C वहीं अगर मैं बात करूँ RNA की तो RNA जो होता है उसमें base pair होते हैं A U G C तो यहां पर फर्क क्या आया जो DNA है उसमें थाइमीन है और जो RNA है उसमें यू रासेल है ठीक है यह सब base pair है अब देखो मैं DNA और RNA बना के दिखाता हूं यह है DNA और यहां पर यह जो single strand है यह है RNA तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं DNA जो है double standard होता है दो strand है यहां पर एक और दो और RNA में सिर्फ एक single strand है यह जो मैंने आपको दिखा रहा है यह single strand ठीक है अब DNA double standard होता है और RNA single standard होता है DNA का फुल्फर्म होता है deoxyribose nucleic acid RNA का फुल्फर्म होता है ribose nucleic acid DNA में जो base pair होते हैं वो होते हैं ATGC और RNA में जो होते हैं AUGC ठीक है फर्क क्या है फर्क सिर्फ इतना सा है कि DNA में थाइमीन है और RNA में यूरासिद अब एक बात और DNA ज़ादा stable होता है दो reason है एक तो वो double standard है और RNA जो है कैसा है RNA single है तो विचारा less stable है और DNA ज्यादा stable है क्योंकि वो double standard है साथे साथ DNA इसलिए भी stable है क्योंकि DNA में ATGC मतलब DNA में थाइमीन है और अगर मैं वहीं बात करूँ RNA की तो RNA less stable इसलिए है क्योंकि RNA में यूरासिद है जैसा कि आप सभी जानते हैं AUGC यह यूरासिल RNA में है और इसकी वज़े से RNA less stable होता है अगर RNA में थाइमीन होता ना तो RNA भी जादा stable होता पर RNA less stable क्यों है क्योंकि RNA में यूरासिल है ठीक है एक बात और ध्यान रखना यह जो DNA में आपको मैंने बताया कि बेस्पेयर होते हैं ATGC RNA में मैंने आपको बताया कि बेस्पेयर होते हैं AUGC ठीक है तो यह A और T की बीच में यहां पर double bond होता है देखिए इस तरह से और G और C की बीच में triple bond होता है यह DNA की बात हो गई A और T की बीच में double bond G और C की बीच में triple bond पर अगर बात करें RNA की तो RNA में आप देखो यहां पर आपको देखने को मिलेगा यहां पर आपको देखने को मिलेगा AUGC तो AU की बीच में double bond होता है और G C की बीच में triple bond तो अगर U है तो RNA है और अगर यहीं पर T आ जाए तो DNA हो गया सिंपल सी बात है ठीक है तो यहां पर आपको इस diagram में दिखा रखा है देखिए यह सारे वेस्पिर दे रखें यह एडिनिन थाइमिन साइटोसिन यह ATGC वाला है जो मैंने आपको बताया था DNA में मिलता है मैंने आपको बताया था DNA में क्या मिलता है ATGC तो A का है यह रहा ए DNA है और DNA आपको यहां पर डबल स्टेंडर्ड बना कर दिखा रखा है इस तरह से देख लीजिए आप ठीक है अब यह RNA जो है सिंगल स्टेंडर्ड है देखो यहां पर दिखा रखा है RNA जो है एक सिंगल स्ट्रेंड है ठीक है और RNA में क्या होता है AUGC AUGC तो A का मतलब वही यू का मतलब युरासिल जी का मतलब यहां पर देखिया ग्वानिन एर्ग वानिन ठीक है दिस वन और सी का मतलब साइट। तो यहां पर आपको वही बता रखा है जो मैंने आपको बताया DNA का मतलब डियोक्सिष्य राइभोन्यूक्लिक इसेड और यहां पर DNA में अच्छे स से आपको difference बता रखा है और यह जो बेस्पेर है ना यह एडिनेन थाइमिन के साथ जुड़ेगा तो आप देख सकते हैं यह लो कलर एडिनेन का है और थाइमिन का रेट कलर है और दोनों कैसे जुड़ते हैं डेवल बोंड से मैंने आपको बोला था कि एडिनेन और थाइमिन मतलब AOT जो है डेवल बोंड से जुड़ते हैं और GOC जो है त्रिपल बोंड से जुड़ते हैं तो आप यहाँ पर द्यान से देखिए एडिनेन का येलो कलर है और थाइमिन का रेट कलर है तो यहाँ पर रेट कलर और येलो कल तो दोनों जूड रहे मतलब एडीनीं जो है थाइमर के साथ ही जूड रहे मैंने आपको बोला था कեյ एडिनीन जो है थाइमिन के साथ डवल ओण से जुड़ता है और गवानीन जो है साइट। के साथ triple bond से जूढता है अब guanine cytosin को भी चेक कर लेते हैं guanine green color से और cytosin blue तो आप देख सकते हैं यहां पर इस में देखिए guanine cytosin से जूढ रहा है blue green से जूढ रहा है ठीक है तो यह जो भी मैंने बताया उसका diagrammatic representation आपको complete दे रखा है अब चलिए पढ़ लेते हैं differences तो देखिए differences में सबसे पहला difference आपको दे रखा है DNA stand 4 मतलब DNA का नाम है deoxyribose nucleic acid और यहां पर जो sugar portion है DNA का वो 2 deoxyribose है deoxyribose तो है पर 2 deoxyribose है ठीक है और RNA का मतलब क्या होता है ribose nucleic acid मैंने आपको बता दियो अब देखो second point second point में लिखा है जो helix geometry होती है DNA की मतलब इस तरह से geometry होती है DNA की helix form में वह आपको B form में देखने को मिलती है और A और Z में मिल जाती है पर generally जो है B form में आपको helix geometry देखने को मिलती है वहीं अगर मैं RNA की बात करूँ तो वहां पर भी helix geometry होती है और वहां पर आपको A form में देखने को मिलती है तो यह एक difference हो गया कि DNA में जो helix geometry होती है वह B form में देखने को मिलती है और RNA में जो helix इसकी जोमेट्री होती है वो ए फॉम में देखने को मिलती है चलिए डियने आप सभी जानते हो डबल स्टेंडर्ड है तो डियने इस डबल स्टेंडर्ड मॉलेक्यूल कंसिस्टिंग ओफ लॉंग चेन ऑफ नुक्लियोटाइट और वहीं अगर बात करूँ आरेने की तो आरे फॉर्म में बता रखी है आरेने की जो एश में के अंदर जो यौ दियाट्र होता है सब्सकान देखी होती है वह वहते हैं यह यह अंदर जैसा कि वह ने आपको कहाता वायight ATGC और RNA में होता है AUGC तो वही सब लिखा हुआ है देखिए यू मतलब uracil और T मतलब thymine यह रहा तो यह है DNA और यह है RNA जहां भी आपको uracil दिख जाए आपको पता हो जाना चीए कि वो RNA है ठीक है चलिए DNA जो होता है वो self-replicating रखता है मतलब DNA से DNA बन सकता है DNA replication बोलते हैं और हमने पढ़ा भी DNA replication तो DNA में replication की property होती है मतलब DNA जो है DNA बना सकता है पर महीं अगर मैं बात करूँ RNA की तो RNA RNA नहीं होए ना सकता यह जो RNA है यह वापिस RNA नहीं बना सकता जबकि हमने देखा DNA से DNA बन सकता है तो ध्यान रखना DNA is a self-replicating मतलब DNA से DNA बन सकता है पर RNA से RNA नहीं बन सकता तो फिर RNA बनेगा किसे लास्ट लेक्चर में मैं आपको पता है तो ट्रांस्क्रिप्शन के की RNA किसे बनेगा तो RNA जो है DNA से ही बनता है DNA के एक स्ट्रेंट से बनता है वो ट्रांस्क्रिप्शन में पढ़ना ठीक है मैंने आपको नेक्स लेक्चर दे रहा है तो इतना याद रखो कि DNA जो है self-replicating है मतलब DNA जो है खुद भी replicate कर सकता है खुद भी अपनी copy बना सकता है और RNA जो है नहीं बना सकता RNA से RNA नहीं बन सकता चलिए base pair बता रखें कि A जो है T के साथ जुड़ेगा यहाँ पर यहाँ पर जो base pair है उसमें A जो है U के साथ जुड़ेगा क्योंकि RNA में थाइमिन नहीं होता थाइमिन के जगे मां पर यूरैसिल होता है जैसा कि मैंने आपको बता दिया अब देखें आप प्यूरीन और पिरिमिडीन के जो basis होते हैं वह एकपल नमर में होते हैं तो देखो मैं याद करता हूँ कि यह प्यूरीन और पिरिमेडीन होते क्या है प्यूरीन में जो बेस पे रहते हैं वो आते अग और जी, और पिरिमीडीन में जो बेसर पे रहते हैं, वो आते हैं C.E.W.T, तो आपको ऐसे याद रखना है, आग पूरी लघानी है, effect इजी प्यूरीन और ऐसे याद रखना है, पिरिमीडीन को roman cut करना है, तो कैसे याद रखोगे आग पूरी लगानी है बतलब प्यूरीन में जो है एगा ? आग जो है पूरी लगानी है और पिरिमीडीन को क्या करोगे ? कट करोगे मतलब C U T 3iforme तो यहाँ पर जो प्यूरीन और पिरिमीडीन होते हैं उनके bases number जो है Eachene पर RNA में अगर मैं देखूं तो there is a no proportionality in between the number of purine and pyrimidine bases, कोई fix नहीं है, चलिए, DNA is susceptible to UV damage, compared with DNA, RNA is less resistant to UV damage, देखो DNA को damage करना असाल नहीं है, क्योंकि DNA double standard है, और RNA जो है easily damage हो जाता है, ठेक है, तो यहाँ पर बता रखा है, DNA is susceptible to UV damage, बच जाता है, पर RNA के अगर मैं बात करूँ, तो RNA is relatively resistant to UV damage, मतलब कि अगर DNA जो है UV light के contact में आ गया, तो वो जल्दी damage हो जाता है as compared to RNA, RNA जो है आराम से damage होता है, क्योंकि RNA के पास क्या है, resistant power है, against the UV rays, UV का मतलब ultraviolet, तो ultraviolet rays से हमारा DNA जो है जल्दी damage हो जाता है, पर RNA जो है late damage ह होता है, क्योंकि उसके पास resistant होती है UV से, ultraviolet rays से, चलिए, next point देखते है, hydrogen bonds are formed between complementary nitrogen bases, opposite strand, और यहाँ पर क्या होता है, base pairing through hydrogen bond occur in the coiled part, देखे यहाँ पर क्या कहना चाहता है, यहाँ पर यह कहना चाहता है, कि यहाँ पर जो base pair बने हैं, वो दो के बीच में बने हैं, पर यहाँ आप देखिए, यह single standard है, ठीक है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, hydrogen bond are formed between, between का मतलब दो की बीच में, complementary nitrogen bases of the positive strand, जैसे एक strand का A है, तो दूसरे strand का T होगा, ऐसा है, और यहाँ पर कोई complementary नहीं है, क्योंकि यहाँ पर यह single standard है, ठीक है, तो अगर double standard होगा, इस तरह से, तो अग मतलब दो strand के बीच में बन रहा है, ठीक है, चलिए, DNA is found in the nucleus of cell and in mitochondria, DNA आपको का का मिलेगा हमारी cell में, हमारी cell में DNA देखने को मिलता है, mitochondria में और nucleus के अंदर, cell के nucleus के अंदर, और mitochondria के अंदर आपको DNA देखने को मिलता है, पर महीं अगर मैं RNA की बात करूँ, तो RNA आपको ribosome के साथ, cytoplasm में, nucleus में, सब जगे देखने को मिलेगा, डिपेंड करता है RNA कौन सा है, क्योंकि RNA भी कई तरह के होते हैं, mRNA, tRNA, rRNA, ठीक है, तो डिपेंड करता है कौन सा RNA है, पर RNA आपको nucleus में, ribosome के साथ, cytoplasm में, सब जगे देखने को मिलेगा, पर DNA आपको सिर्फ दो ही जगे देखने को मिलेंगे हमारी cell में, एक तो nucleus में, और पर जो RNA होता है, वो mRNA की form में nucleus को छोड़के जाता है, देखिए, यह cell है, अब cell के अंदर यहाँ पर एक छोटा सा nucleus है, यह जो है nucleus है, nucleus से RNA तो निकल जाएगा, किस form में निकलेगा, mRNA की form में, पर nucleus से कभी भी DNA जो है, यह DNA अंदर है, पर यह निकल नहीं पाएगा, clear है आपक the carbon hydrogen bond in the DNA, it makes fairly stable, plus the body destroy enzyme that would attack the DNA, small groups, देखो ध्यान से सुनना यहाँ पर क्या कहना चाहता है, जो DNA होता है, ठीके, इसमें छोटे-छोटे groups होते हैं, मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ, जो DNA होता है, इसमें छोटे-छोटे groups होते हैं, छोटे-छोटे groups होते हैं, छोटे- पाएगा, क्योंकि छोटे-छोटे-छोटे groups होते हैं DNA में, पर महीं अगर मैं बात करूँ RNA की, तो RNA में बड़े-बड़े groups होते हैं इस तरह से मैं आपको बताता हूँ, बड़े-बड़े groups होते हैं इस तरह से, तो RNA में जो है, enzyme काफी easily attack कर लेगा, तो RNA में काफी easily attack कर होते हैं तो यहां पर देख सकते हैं DNA में जो groups होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं तो enzyme को space नहीं मिल पाएगा enzyme सही से attack नहीं कर पाएगा पर RNA की बात करूँ RNA stable इसलिए भी नहीं होता क्योंकि उसमें बड़े-बड़े groups होते हैं और वर्फिंट्यम एक कर लेता हम आपर चलिए next चलते हैं आप री नैचुरेशन आफटर मेल्टिंग इस लो री नैचुरेशन अप्टर मेल्टींग इस लो जो DNA होता है उसमें री ने निचुरेशन सही से नहीं ही हो पाता री नेचुरेशन का क्या मतलब होता है देखो दो वर्ड एक तो होता है डी नेचुरेशन एक होता है री नेचुरेशन तो डी नेचुरेशन का मतलब होता है डी एने का खराब होना डेमेज होना तूटना और री नेचुरेशन का मतलब होता है डी एने का टूटे है Renaturation तो DNA में जो Renaturation की process होती है वो slow होती है अगर मैं DNA को melt कर दूँ और उसको बोलू वापिस सही हो जा तो वो दीरे-दीरे सही होगा पर RNA बहुत जल्दी सही हो जाता है ठेक है DNA जो है दो तरह की form में exist करता है या तो इंट्रा न्यूक्लियर या एक्स्ट्रा न्यूक्लियर ओके पर RNA जो है वह एम आरेने टी आरेने आर आरेने एम का मतलब होता है messenger टी का मतलब transfer आर का मतलब ribose ओके चलिए यहां पर जो 15 इन नंबर का point लिखा है उसमें लिखा है कि DNA का amount जो है fixed रहता है cell में पर RNA का amount जो है fixed नहीं रहता RNA का amount जो है variable रहता है चेंज होता रहता है पर DNA की quantity जो है fixed रहती है DNA लंबा जीता है ठीक है long-lived है पर some RNA are very short-lived while other RNA have longer life कुछ RNA में short life देखने को मिलती है कुछ RNA जो है लंबे टाइम तक जीता है पर जो DNA होता है वो तो long-lived होता है हमेशा ठीक है लास्ट में यहां पर function लिखे हुए है DNA के function लिखे हुए है storage of genetic information transmission of genetic information to make other cell and new organism यह है function DNA के एक तो storage करना long-term तक storage रखना क्योंकि यह long-term तक long-lived रहता है ठीक है साथी साथ transmission करना genetic information का जो genetic information का transmission होता है मतलब जो father से baby में character आते हैं चोटे से baby में character आते हैं तो वह character को transfer कौन करता है DNA ठीक है DNA करता है क्योंकि हम बोलते na यह हमारी मभी पर गया है मैं जो है मिरे पापा पर गया हूं हम सब बोलते हैं तो यह Transmission of Character है Transmission of Character कोन करता है DNA करता है RNA के function देखो यूस टू routine synthesis भी यह करवाता है RNA ठीक है तो यह functions आप पढ़ दीजेगा यहां पर मैंने आपको सारे difference बता दिये और वह भी काफी ज़दा detail में अब इससे आपको कितने भी marks का question आ जाए आपको मैंने इतनी knowledge दे दिये कि आप आसानी से पूरा topic लेख सकते हो RNA vs DNA तो यह था आज का आपका lecture I hope आपको lecture clear हुआ होगा अगर आपको lecture से related कोई भी doubt है तो आप comment section में comment कर सकते हैं अगर आपको किसी भी topic से related problem है तो भी आप comment section में comment कर सकते हैं अगर आपको इस PDF के requirement है तो आप जूड़िए हमारे WhatsApp group से WhatsApp group से कैसे जुड़ना है मैंने इसी वीडियो की description में पता रखा है और टेलिग्राम से ज़रूर जूड़ जाना क्योंकि टेलिग्राम पे सारी update मिलती है टेलिग्राम की link भी description में है और अगर आपको link काम नहीं करती तो आप simply टेलिग्राम पे search कीजिए depth of biology और join हो जाएए इसको maximum share कीजिए ताकि सबको DNA RNA के बीच का difference तो as it is clear हो जाए subscribe and share for more have a nice day, thank you